हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप सभी महिला एवं बाल विकास विभाग की जो केंद्र प्रवर्तित महत्वपूर्ण योजनाएं हैं उसका सेकंड पार्ट जो है देखने वाले हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम की लिंक दी गई है, आप जा कर के टेलीग्राम के चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आप सभी को पीडीएफ वगैरह जो है आसानी से मिल सके। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइव सेशन में जुड़ने की कोशिश किया कीजिए, ठीक है, क्योंकि आपकी लाइव क्लासेस भी जो है शुरू हो गई हैं। आज की फर्स्ट क्लास हुई थी महिला बाल विकास एवं विभाग की, तो काफ़ी हद तक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस क्लास को जो है पहुंचाने की कोशिश कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का तक ये जो है वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है लाइव क्लास में जुड़ने की कोशिश करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये आज जो है सेकेंड वीडियो होगा आपका योजनाओं से संबंधित, जो ऐसी योजनाएं हैं यह जो कि महिला एवं बाल विकास विभाग से संबंधित हैं। तो आज हम एक योजना को देखेंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है और काफ़ी ज़्यादा डिटेल में भी देखेंगे इसे, और हो सकता है कि इसके हम जो है इस योजना के दो पार्ट वीडियो में कवर करें, ठीक है। इस योजना को हम दो वीडियो में कवर करेंगे। तो इस योजना का क्या नाम है? सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण योजना, ठीक है। सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण 2.0 इसका पूरा नाम है, ठीक है। तो इसका प्रारंभ कभी हुआ था सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण योजना का? तो इसका प्रारंभ हुआ था आपका आठ मार्च आठ मार्च 2018 को। और कहाँ से? तो राजस्थान के झुंझुनी झुंझुनू झुंझुनू नामक स्थान से हुआ था। राजस्थान के झुंझुनू नामक स्थान से इसे प्रारंभ किया गया था। किसे? सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण 2.0 को। इसका उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य जो है वह बच्चों, किशोरी बालिकाओं एवं जो गर्भवती स्त्रियां हैं और धात्री माताएं हैं, अर्थात जो शिशुवती माताएं हैं जो स्तनपान कराती हैं, उन सभी में कुपोषण और एनीमिया की दर को कम करना इसका मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। मेन उद्देश्य यही है कि कुपोषण और एनीमिया को कम करना है। तो इसके हितग्राही कौन-कौन से हैं, किन-किन में? तो बच्चों में, किशोरी बालिकाओं में और गर्भवती स्त्रियां और धात्री माताओं में। तो इसे सीधा-सीधा आपको याद रखना है। इसके लक्ष्य क्या हैं? तो लक्ष्य मंत्रालय के द्वारा कौन-कौन से घोषित किए गए हैं? तो कुछ यहाँ पर पांच लक्ष्य जो हैं बताए गए हैं। पोषण 2.0 के तहत तहत जो है मंत्रालय के द्वारा घोषित किए गए नए लक्ष्य कुछ इस तरह के हैं। तो सबसे पहला लक्ष्य आपका दिया गया है प्रतिवर्ष, एक मिनट रुकिएगा, हम्म, सबसे पहला दिया गया है प्रतिवर्ष दो प्रतिशत की दर से, प्रतिवर्ष दो प्रतिशत की दर से जीरो से छः वर्ष के बच्चे, ठीक है, दी जीरो से जो छः वर्ष तक के जो बच्चे हैं जीरो से छः वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनमें क्या करना, स्टंटिंग को रोकना और उसे कम करना। स्टंटिंग क्या होता है, जो कुपोषण के कारण जिन बच्चों में उनके आयु के हिसाब जैसी वृद्धि होनी चाहिए उस तरह की वृद्धि नहीं हो पाती है, कुपोषण के कारण जो है उनकी वृद्धि जो है प्रभावित होती है, उनकी जो लंबाई होती है वह प्रभावित होती है, ठीक है। तो इसी को आपका स्टंटिंग कहा जाता है। और यदि आपका आयु के आधार पर वेट वगैरह, वेट में जो है भार में जो कमी है, ठीक है, उसके आयु के अनुसार नहीं है बच्चे की, तो उसे वेस्टिंग कहा जाता है। तो इसमें कितना कमी लाना, दो प्रतिशत दर की कमी लाना, यह लक्ष्य रखा गया है सबसे पहला। और फिर नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष दो प्रतिशत की दर से जीरो से छः वर्ष के बच्चों में जो है कुपोषण को रोकना और कम करना, ठीक है। आगे देखते हैं, प्रतिवर्ष तीन प्रतिशत की दर से छोटे बच्चे, छोटे बच्चे में कौन से बच्चे आ रहे हैं आपके, आपके आ रहे हैं छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे, ठीक है, छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे, छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे। तो इसमें बताया गया है छः माह से उनसठ महीने में एनीमिया के प्रसार को जो है कम करना है। ऐसे बच्चे जिनमें ब्लड वगैरह हीमोग्लोबिन्स की जो कमी हो जाती है, लौह तत्व की कमी हो जाती है, तो इसके प्रसार को जो है कम करना है। कितने प्रतिशत की दर से, तीन प्रतिशत की दर से। आगे देखते हैं, प्रतिवर्ष तीन प्रतिशत की दर से, ठीक है, पंद्रह से उनचास वर्ष की जो महिलाएं होती हैं, ठीक है, पंद्रह से उनचास वर्ग की जो महिलाएं होती हैं और किशोरियाँ होती हैं, इनमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जो है एनीमिया की शिकायत रहती है। तो एनीमिया के प्रसार को कम करना, पहले तो बच्चों में एनीमिया के प्रसार को कर, कम करना, उसके बाद फिर महिलाओं और किशोरियों में जो है एनीमिया के प्रसार को कम करना। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष दो प्रतिशत के दर से जन्म के समय जिन शिशुओं का जो है वजन जो है कम रहता है, इसको भी इस जन्म दर में भी कमी लाना, मतलब कुपोषित बच्चों के जन्म दर में कमी लाना, ठीक है। जन्म के समय कम वजन वाले बच्चों की दर में कमी लाना कितने प्रतिशत की दर से प्रतिवर्ष, तो दो प्रतिशत की दर से, ठीक है। आगे देखते हैं, इसका पुराना नाम क्या है, सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण टू पॉइंट ज़ीरो का, तो इसका पुराना नाम है आपका पोषण अभियान, ठीक है। यह पोषण अभियान का जो है एक नया आ, नया स्वरूप है आपका सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण योजना। तो अब इसका नवीन स्वरूप के बारे में देख लेते हैं, इसे कब लागू किया गया, तो इसे लागू किया आपका एक अगस्त 2022 को, ठीक है, एक आठ दो हज़ार बाईस को इसे जो है लागू किया गया।
भारत सरकार ने पोषण अभियान का नवीन स्वरूप जो है सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण 2.0 लागू किया है। कब? एक आठ दो हज़ार बाईस को, एक अगस्त 2022 को। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। इसमें हम जानेंगे पूरक पोषण आहार कार्यक्रम के बारे में। भारत सरकार द्वारा निर्धारित नवीन मापदंड के अनुसार हितग्राही प्रतिदिन निम्नानुसार पूरक पोषण आहार देने का प्रावधान है। ठीक है, हितग्राहियों को इस अनुसार जो है प्रतिदिन के हिसाब से पोषण देने का क्या है, पोषण देने का प्रावधान है। तो हितग्राही में आपके कौन-कौन से आ गए हैं यहाँ पर पूरक पोषण आहार कार्यक्रम के अंतर्गत? तो सबसे पहले आपके आ गए हैं जीरो से छः, सॉरी छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे, छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे, ठीक है, छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे। फिर आपके आते हैं, इसमें आपके कौन-कौन से बच्चे आ जाएंगे, जो सामान्य बच्चे हैं और जो गंभीर कुपोषित बच्चे हैं, ठीक है, सामान्य बच्चे और गंभीर कुपोषित बच्चे, सामान्य बच्चे और गंभीर कुपोषित बच्चे, गंभीर कुपोषित बच्चे, ठीक है। अब आगे देखते हैं, फिर आपकी आ जाती हैं गर्भवती स्त्रियां और धात्री माताएं और कुछ किशोरी बालिकाएं, ठीक है, ये तीनों भी आ जाते हैं यहाँ पर इस कार्यक्रम के अंतर्गत। तो सबसे पहले देख लेते हैं हम जीरो से छः माह तक, सॉरी छः माह से छः वर्ष तक के बच्चों के बारे में। तो इनके लिए निर्धारित किया गया है आठ आठ रुपये प्रति बच्चा प्रतिदिन के हिसाब से, ठीक है। प्रोटीन की मात्रा कितनी होनी चाहिए, बारह से पंद्रह ग्राम, और कैलोरी यानी कार्बोहाइड्रेट वसा वगैरह कितना होना चाहिए, आपकी ऊर्जा कितनी होनी चाहिए, पाँच सौ ग्राम, ठीक है, प्रतिदिन के हिसाब से। और इस तरह से आपका छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे, कैसे बच्चे, गंभीर कुपोषित बच्चे, यहाँ पर जो आपके गंभीर कुपोषित बच्चे आते हैं उनके लिए यहाँ पर दिया गया है कि बारह रुपये प्रति बच्चा प्रतिदिन के हिसाब से, ठीक है, और प्रोटीन की मात्रा दिया गया है 20 से 25 ग्राम, ठीक है। और कैलोरी की मात्रा दी गई है 800 ग्राम प्रतिदिन के हिसाब से। तो ये ऊपर वाला आपका जो है यह सामान्य बच्चों के लिए है, ठीक है, सामान्य बच्चों के लिए। और जो नीचे में है, जो आपके गंभीर कुपोषित बच्चे होते हैं, ऐसे बच्चों के लिए दिया गया है। फिर आपकी आ जाती हैं गर्भवती माताएं और धात्री माताएं और किशोरी बालिकाएं। तो इनके लिए क्या निर्धारित किया गया है? इनके लिए निर्धारित किया गया है नौ दशमलव पचास पैसे, मतलब नौ रुपये। हाँ, तो यहाँ पर गर्भवती, धात्री माताएं और किशोरी बालिकाओं के लिए जो साढ़े रुपये, साढ़े नौ रुपये प्रति हितग्राही प्रतिदिन के हिसाब से, ठीक है, कितना प्रोटीन निर्धारित किया गया है? तो प्रोटीन है आपका 18 से 20 ग्राम प्रतिदिन और इसी तरह से आपकी कैलोरी हो जाएगी 600 ग्राम प्रतिदिन। तो इस चार्ट को आप सभी को नोट करना है, अच्छे से नोट कर लीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन यहीं से बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं। अब हम देखेंगे छः माह से तीन वर्ष की आयु के सामान्य एवं गंभीर कुपोषित बच्चे तथा गर्भवती व शिशुवती महिलाएं, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर हम टेक होम राशन के अंतर्गत। टेक होम राशन क्या होता है? जो छोटे बच्चे होते हैं, अब छः माह के बच्चे वो खुद तो राशन लेने जाएंगे नहीं, ठीक है, तो इनको क्या होता है, घर पर जो है राशन पहुंचाया जाता है। तो इसके अंतर्गत इस श्रेणी के हितग्राहियों को क्या दिया जाता है? रेडी टू ईट का फूड जो है प्रदान किया जाता है। कौन सा food? Ready to eat food जो है प्रदान किया जाता है। और यह किस पर आधारित होता है? तो यह गेहूं पर आधारित होता है। इसमें जो है आपका क्या क्या आ जाएगा? इसमें आपका रागी व मूंगफली आ जाएगा, इन सभी का समावेश किया गया है, रागी, मूंगफली, है ना। और यह सप्ताह के छः दिन में निम्नानुसार दिया जाता है। सप्ताह के छः दिनों में कुछ इस तरह का दिया जाता है। तो देख लेते हैं सबसे पहले छः माह से तीन वर्ष की आयु के जो सामान्य बच्चे होते हैं उनको कितना दिया जाता है? 125 ग्राम। इनको दिया जाता है 125 ग्राम, जो छः माह से तीन वर्ष तक के जो सामान्य बच्चे होते हैं। और छः वहीं पर छः माह से तीन वर्ष तक की आयु के जो गंभीर कुपोषित बच्चे होते हैं, ऐसे बच्चों को दिया जाता है 200 ग्राम, ठीक है।
और आपकी जो गर्भवती माताएं एवं शिशुवती माताएं होती हैं, इन सभी महिलाओं को जो है घर ले जाने के लिए राशन कितने ग्राम मिलता है? तो डेढ़ सौ ग्राम प्रतिदिन, ठीक है, प्रतिदिन के मान से यह राशन जो है दिया जाता है। आगे देखते हैं रेडी टू ईट फूड का जो है निर्माण एवं प्रदाय का कार्य माह अप्रैल 2022 से जो है आपका बीज एवं कृषि विभाग निगम जो है कर रही है। ठीक है, यह सभी जगह के लिए बीज एवं कृषि विभाग निगम जो है कर रही है रेडी टू ईट फूड का निर्माण। नेक्स्ट देखते हैं, फिर है आपका तीन वर्ष तीन वर्ष से छः वर्ष तक की आयु के सामान्य एवं कुपोषित बच्चे, जो तीन वर्ष से और छः वर्ष तक की आयु के जो गंभीर एवं सा, सामान्य जो बच्चे हैं, सामान्य और गंभीर कुपोषित बच्चे, उनके बारे में यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, आंगनबाड़ी केंद्रों में आ, आने वाले तीन से छः वर्ष तक की आयु के जो सामान्य व गंभीर कुपोषित बच्चे होते हैं, उनके मेन्यू के आधार पर भोजन एवं नाश्ता दिया जाता है। ठीक है, क्योंकि अब बच्चे बड़े हो गए हैं। ठीक है, अभी तक हमने किसका देखा था, छः माह से तीन वर्ष तक के सामान्य और गंभीर कुपोषित बच्चों के बारे में देखा था। ठीक है, इसके पहले, और अब हम देखेंगे तीन वर्ष से छः वर्ष तक के बच्चे, क्योंकि बच्चा अब यहाँ पर बड़ा हो गया है और आंगनबाड़ी जाने लगा है। ठीक है, तो उसे वो टेक होम राशन तो प्रदान किया नहीं जाएगा। ठीक है, उसे जो है आंगनबाड़ी में ही जो जिस विद्यालय में वह आ रहा है वहीं पर उसे वो भोजन जो है प्रदान किया जाएगा। तो आगे देखते हैं, गर्म पके हुए गर्म पके हुए भोजन में रोटी, चावल, मिक्स दाल और सब्जी व गुड़ जो है दिया जाता है। और नाश्ते में क्या दिया जाता है आपका, रेडी टू ईट फूड का हलवा दिया जाता है और पोहा दिया जाता है, है ना। आगे देखते हैं, तीन से छः वर्ष आयु वर्ग के गंभीर कुपोषित बच्चों को आंगनबाड़ी केंद्र में गर्म भोजन के अतिरिक्त जो है, जो कुपोषित बच्चे होते हैं तो उनको जो पका पकाया भोजन है वो तो वहाँ मिलेगा ही खाने के लिए, लेकिन साथ में उन्हें रेडी टू ईट फूड का जो है पैंसठ ग्राम का जो है पैकेट जो है प्रतिदिन के मान से छः दिन तक जो है दिया जाएगा। मतलब छः दिन तक कितना बन जाएगा, कितना बन जाएगा आपका, पैंसठ से आप गुणा कर दीजिए छः दिन का, तो आपका कितने ग्राम आ जाएगा, तीन सौ नब्बे ग्राम का पैकेट जो है दिया जाता है। कितने ग्राम के हिसाब से, पैंसठ ग्राम प्रति दिन के हिसाब से। कैसे बच्चों को, जो कि गंभीर कुपोषित बच्चे होते हैं, ऐसे बच्चों को। आगे देखते हैं, फिर दिया गया है यहाँ पर नाश्ता एवं चावल आधारित गर्म एवं पके हुए भोजन का सूखा राशन जो है प्रदाय किया जाता है महिला स्व सहायता समूहों के माध्यम से। और नाश्ता एवं गर्म पके हुए भोजन की जो कच्ची सामग्री है, चावल को छोड़कर, इसे प्रदाय किया जाता है महिला स्व सहायता समूह के माध्यम से प्रदाय किया जाता है। तो यह भी याद रखेंगे कि कौन सी चीज़ किस समूह से जो है प्रदाय की जा रही है। आगे देखते हैं, किशोरी बालिकाओं के लिए पूरक पोषण आहार। तो 11 से 14 वर्ष तक की आयु की जो ऐसी बालिकाएं हैं, ऐसी किशोरी हैं जो कि स्कूल वगैरह छोड़ चुकी हैं, ठीक है, शाला त्यागी किशोरी बालिकाओं में कुपोषण का चक्र जो है तोड़ने के लिए पूरक पोषण आहार योजना आहार योजना जो है संचालित है। आगे देखते हैं, 11 से 14 वर्ष तक की आयु की शाला त्यागी किशोरी बालिकाओं को रेडी टू ईट फूड महिला स्व सहायता समूहों के माध्यम से दिया जा रहा है। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब देखेंगे समेकित बाल विकास की जो है सेवाएं हम देखेंगे यहाँ पर। समेकित बाल विकास की सेवाएं, समेकित बाल विकास सेवा के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए हितग्राहियों को निम्नलिखित में से निम्नलिखित छह सेवाएं जो हैं प्रदान की जाती हैं। कितनी सेवाएं प्रदान की जाती हैं? छः से छः सेवाएं जो हैं प्रदान की जाती हैं। कौन कौन सी सेवाएं, चलिए देख लेते हैं। जो हितग्राही हैं आपके, ठीक है, समेकित समेकित बाल विकास के जो भी हितग्राही हैं आपके, इन्हें कौन कौन सी सेवाएं प्रदान की जाती हैं सबसे पहले देखेंगे। टीकाकरण, स्वास्थ्य जांच, संदर्भ सेवाएं, पूरक पोषण आहार, स्वास्थ्य पोषण एवं शिक्षा और शाला पूर्व अनौपचारिक शिक्षा। ये सभी जो छह सेवाएं हैं जो प्रदान की जाती हैं। आप देखते हैं कि ये सेवाएं किसे किसे प्रदान की जाती हैं। जो आपका टीकाकरण है, सबसे पहली सेवा गर्भवती महिलाएं एवं जीरो से छः वर्ष तक के बच्चों के लिए है, ठीक है। इसमें आपकी कौन कौन सी नहीं आएंगी? इसमें आपकी जो किशोरी बालिकाएं हैं वो नहीं आएंगी, और आपकी जो धात्री माताएं हैं वे भी नहीं आएंगी, और जो आपकी हैं पैंतालीस वर्ष तक की जो महिलाएं, महिलाओं को भी सम्मिलित किया गया है तो वे भी इसमें नहीं आएंगी। केवल कौन कौन आएगा आपका? गर्भवती महिलाएं एवं जीरो से छः वर्ष तक के बच्चे। नेक्स्ट है आपका स्वास्थ्य जांच। तो स्वास्थ्य जांच किसको किसको प्रदान किया जाता है? स्वास्थ्य जांच के लिए कौन कौन से हितग्राही हैं? तो गर्भवती महिलाएं भी हैं आपकी, धात्री मात्राएं माताएं भी होती हैं, और जीरो से छः वर्ष तक के बच्चे भी होते हैं, और आपकी किशोरी बालिकाएं भी होती हैं। स्वास्थ्य जांच जो है इन सभी को जो है प्रदाय किया जाता है। आगे देखते हैं संदर्भ सेवाएं। ये सभी समेकित बाल विकास के अनुसार होता है, ठीक है, समेकित बाल विकास सेवा के अनुसार होता है। आगे हैं संदर्भ सेवाएं आपकी जीरो से छः वर्ष तक के गंभीर कुपोषित बच्चे, विकलांग बच्चे, जोखिम वाले बच्चे, बीमार बच्चे, खतरे के लक्षण वाले गर्भवती महिलाएं एवं शिशुवती माताएं, इन सभी को जो है संदर्भ सेवाएं दी जाती हैं। संदर्भ सेवाओं का मतलब है कि उन्हें आ, उन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर आने जाने में सहायता की जाती है, और रे, मतलब रेफर सर्विस एक तरह से कह सकते हैं। और रेफर सर्विस तो आपको पता ही होगा, तो रेफरेंस सर्विस यहाँ पर इन सभी को जो है प्रदान की जाती है। आगे देखते हैं पूरक पोषण आहार। पूरक पोषण आहार में आपने अभी पढ़ा गर्भवती महिलाएं आती हैं, शिशुवती माताएं आती हैं, जीरो से छः माह से सॉरी छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे आते हैं। कौन कौन आते हैं? गर्भवती माताएं, शिशुवती माताएं और छः माह से छः वर्ष तक के बच्चों को सम्मिलित किया गया है। आगे देखते हैं स्वास्थ्य पोषण एवं शिक्षा। अब स्वास्थ्य पोषण और शिक्षा किसे किसे प्रदाय किया जाता है? तो पंद्रह से पैंतालीस वर्ष तक की जो महिलाएं होती हैं, गर्भवती महिलाएं होती हैं, धात्री माताएं होती हैं एवं किशोरी बालिकाएं होती हैं, इन सभी को जो है सम्मिलित किया गया है। और किसे सम्मिलित नहीं किया गया है? तो आपके जीरो से छः वर्ष तक के जो बच्चे हैं इनको जो है सम्मिलित नहीं किया गया है।
अब देखते हैं आपका छठवां है शाला पूर्व अनौपचारिक शिक्षा, ठीक है। तो यहाँ पर तीन वर्ष से छः वर्ष तक के आयु के जो समस्त बच्चे होते हैं, इन सभी को जो है शाला पूर्व जो है अनौपचारिक शिक्षा दी जाती है। तो इसे भी सभी को याद रखना है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब देखते हैं ये जो आपके हितग्राही हैं वे कौन-कौन से हैं और इन्हें कैसी सेवाएं जो है प्रदान की जाती हैं। तो हितग्राहियों में आपके आ जाएंगे गर्भवती माताएं और धात्री माताएं, ठीक है। तो गर्भवती और मा-, गर्भवती माताएं और धात्री माताओं को कौन-कौन सी सेवाएं प्रदान की जाती हैं? तो स्वास्थ्य जांच की सेवा, गर्भवती महिलाओं को टिटनेस के टीके की सेवा, संदर्भ सेवा मतलब कि रिफर सर्विस है ना, और पूरक पोषण आहार। इसके अलावा पोषण एवं स्वास्थ्य शिक्षा प्रदान किया जाता है। टोटल पांच सेवाएं यहाँ पर प्रदान की जाती हैं। किसे? गर्भवती माताओं को और धात्री माताओं को। फिर देखते हैं तीन वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चे, ठीक है, जो आपके तीन वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चे होते हैं उन्हें कौन-कौन सी सेवाएं प्रदान की जा रही हैं? तो उन्हें पूरक पोषण आहार दिया जा रहा है, टीकाकरण दिया जा रहा है, स्वास्थ्य जांच की सेवाएं दी जा रही हैं और संदर्भ सेवाएं भी प्रदान की जा रही हैं। नेक्स्ट है आपका तीन वर्ष से छः वर्ष तक के बच्चों के लिए, ठीक है, तो इन्हें कौन-कौन सी सेवाएं प्रदान की जा रही हैं? पूरक पोषण आहार, टीकाकरण, स्वास्थ्य जांच, संदर्भ सेवाएं और शाला पूर्व अनौपचारिक शिक्षा। फिर आपकी आती हैं किशोरी बालिकाएं। किशोरी बालिकाओं में ग्यारह से अठारह, ग्यारह वर्ष से अधिक और अठारह वर्ष से कम उम्र की बालिकाओं को यह सेवा प्रदान की जाती है। तो कौन-कौन सी सेवाएं हैं? तो इन्हें कुल कौन सी तीन सेवाएं जो है प्रदान की जा रही हैं? स्वास्थ्य जांच, पोषण एवं स्वास्थ्य शिक्षा, घर गृहस्थी की कुशलता। फिर लास्ट है आपका पंद्रह से पैंतालीस वर्ष तक की अन्य महिलाएं, तो इन्हें कौन सी सेवाएं प्रदान की जा रही हैं? पोषण एवं स्वास्थ्य शिक्षा, ठीक है, तो इन्हें केवल एक ही जो है सेवा जो है प्रदान की जा रही है। तो सबसे पहले देखते हैं गर्भवती माताएं एवं धात्री माताओं को पांच सेवाएं प्रदान की जा रही हैं। फिर आपके आते हैं जीरो से तीन वर्ष तक की आयु वर्ग के बच्चों को चार सेवाएं जो हैं प्रदान की जा रही हैं। और फिर आपके आते हैं तीन वर्ष से छः वर्ष तक के बच्चे, तो इन्हें भी पांच सेवाएं प्रदान की जा रही हैं। और आपकी किशोरी बालिकाएं जो है इन्हें तीन सेवाएं प्रदान की जाती हैं। और आपके पंद्रह से पैंतालीस वर्ष तक की जो अन्य महिलाएं हैं इन्हें केवल जो है एक सेवा जो है प्रदान की जाती है।
तो ये था आपकी आज की वीडियो का लास्ट टॉपिक। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।